दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, दुनिया में आधे से ज़्यादा लोग हर दिन अमीर बनने का सपना देखते हैं। कोई भी गरीबी में जीवन बिताना नहीं चाहता है। दोस्तों, हर व्यक्ति को आज के समय में सुख सुविधा पाने की तमन्ना रहती है और यही कारण है कि गरीबी का नाम सुनते ही व्यक्ति की रूह कांप जाती है। दोस्तों, पहले का दौर था कि इंसान सिर्फ़ अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए ही पैसा कमाना चाहता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। इस युग में पैसा न केवल हमारी जरूरत पूरी करता है, बल्कि पैसा व्यक्ति को समाज की नज़रों में ऊपर भी उठाता है। दोस्तों, पैसे से ही समाज में मान सम्मान मिलता है। यही कारण है कि व्यक्ति धन की प्राप्ति के लिए जी तोड़ मेहनत करता है, वह उसके लिए दिन रात एक कर देता है। लेकिन दोस्तों, फिर भी अपेक्षित फल प्राप्त नहीं होता है। क्या आपने कभी इसके बारे में सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि आपके घर में कुछ ऐसी चीज़ें रखी हैं तो आपके यहाँ धन के आगमन में रुकावट बनती है तथा आपका खर्चा बढ़ जाता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके यहाँ धन का आगमन हो तो आप इन चीज़ों को घर से तुरंत हटा दें। कौन सी वो चीज़ें हैं, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए अब जानते हैं जरा विस्तार से। दोस्तों, नंबर एक, कबूतर का घोंसला। शास्त्रों के अनुसार कबूतर का घर में घोंसला बनाना आर्थिक तंगी का सूचक होता है। दोस्तों, यही कारण है घर में आर्थिक समस्याएँ पैदा होती हैं। इसलिए अगर आपके घर में भी कहीं कबूतर ने घोंसला बना लिया है तो उसे तुरंत घर से हटा दें, क्योंकि शास्त्रों में कबूतर के घोंसले को बहुत ही अशुभ बताया गया है। लेकिन दोस्तों, शास्त्रों में कबूतर को बहुत ही शुभ बताया गया है, लेकिन घर में उसके घोंसला रखने को बहुत ही अशुभ बताया गया है। तो आप लोग भी चाहते हैं कि अगर आपके घर में धन आए तो आप कबूतर के घोंसले को तुरंत अपने घर से हटा दें, इसी में ही आपकी भलाई है।
दोस्तों, नंबर दो, मधुमक्खी का छत्ता। मधुमक्खी का छत्ता घर में होना जितना ही खतरनाक है, उतना ही आपके घर के लिए दुर्भाग्य और गरीबी लाता है। इसलिए अगर आपके घर में मधुमक्खियों का छत्ता है तो उसे तुरंत घर से हटा दें। दोस्तों, नंबर तीन, मकड़ी का जाला। यदि घर में मकड़ी का जाला है तो आपका भाग्य आपका साथ नहीं देगा। दोस्तों, इसे साफ करने से घर में नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं। ऐसे में यदि आपके घर में मकड़ी का जाला है तो आप तुरंत उसे घर से हटा दें। दोस्तों, नंबर चार, टूटा हुआ शीशा। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में टूटे हुए शीशे को गरीबी का प्रतीक माना जाता है। दरअसल घर में टूटा हुआ शीशा नकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ आकर्षित करता है। दोस्तों, इसके साथ ही यह आर्थिक स्थिति को भी बिगाड़ता है। इसलिए यदि घर में टूटा हुआ शीशा रखा हो तो उसे तुरंत घर से हटा दें। दोस्तों, नंबर पांच, चमगादड़ का बसेरा। अगर आपके यहां चमगादड़ ने अपना घर बना लिया है तो ये बीमारी होने का संकेत है, क्योंकि घर में चमगादड़ का होना बीमारी, दुर्भाग्य और गरीबी को बुलावा देता है। इसलिए आप शाम होने से पहले अपने घर की खिड़की, दरवाजे बंद कर दें ताकि चमगादड़ आपके घर के अंदर ना आ सकें। दोस्तों, नंबर छह, दीवारों में होल। अगर आपके घर की दीवारों में छेद हैं तो आप उसे तुरंत बंद करवा दें, क्योंकि ये छेद घर की खूबसूरती को तो भंग करते ही हैं, साथ ही दुर्भाग्य को भी बुलावा देते हैं। इसलिए जितना जल्दी हो सके दीवारों के होल भर लें। और दोस्तों, नंबर सात और आखिरी पॉइंट, नल से टपकता पानी। यदि घर में टपकता हुआ नल है तो वो पानी को व्यर्थ करता है, बल्कि सकारात्मक ऊर्जा को भी घर से बाहर करता है। इसलिए जल्द से जल्द अगर कोई टपकता हुआ नल आपके घर में है तो उसे ठीक करवा लें, इसी में ही आपकी भलाई है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो में दी गई जानकारी वास्तुशास्त्र पर आधारित है। ये यूट्यूब चैनल इस जानकारी की सत्यता की पुष्टि नहीं करता है। इसे अमल में लाने से पहले आप इस क्षेत्र के किसी विशेषज्ञ से सलाह मशविरा अवश्य ले लें। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.